हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Std 9th Science का चैप्टर नंबर 3, जिसका नाम है Current Electricity. टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। लेक्चर 1 मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, जिसमें मैंने आपको ये first page, second, third and fourth पूरा एक्सप्लेन कर दिया था। आज हम शुरू करेंगे पेज नंबर 34 से, जिस पे दिया हुआ है रेजिस्टेंस एंड ओम्स लॉ। अब ये ओम्स लॉ क्या बोलता है? ओम्स लॉ रिलेशनशिप बताता है किसमें, current I and potential difference V के बीच में। The relationship between the current flowing through a wire and the potential difference across its ends can be obtained from the law that was given by the German scientist Georg Simon Ohm. ठीक है, ये ओम नाम इसके यहां से आया है, इसके नाम से ओम्स लॉ। और क्या बोल रहा है, एक वायर है, वो वायर में एक करंट फ्लो हो रहा है। आपको पता है ना, करंट आप देख नहीं सकते। एंड करंट कब फ्लो होगा, जब इन दोनों पॉइंट के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस होगा। ठीक है, पोटेंशियल डिफरेंस जिसको हम लोग किससे डिनोट करते हैं, वी से। तो ये वी और आई के बीच में एक रिश्ता है, वो रिश्ता हमको बताता है ओम्स लॉ। तो ओम्स लॉ क्या बोलता है, if the physical state of the conductor remains constant. Physical state मतलब अगर ये वायर है, ये वायर एकदम ऐसा नहीं है कि सॉलिड से लिक्विड हो रहा है या टेढ़ा मेढ़ा हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा, ठीक है, फिजिकल स्टेट उसका कांस्टेंट रह रहा है। ठीक है, the current I flowing through it, इसमें से जो करंट जा रहा है I, is directly proportional to the potential difference between its two ends. ये दोनों पॉइंट है ना, एंड्स, ये शुरू होने वाला एंड, ये खत्म होने वाला एंड ना, तो दोनों पॉइंट के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस है वी, आई उसको डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। मैथ्स में हमने किया है ना, I directly proportional to V ऐसे लिखेंगे। अगर मुझे प्रोपोर्शनल का साइन हटाना है तो मैं क्या लिखूंगा, इक्वल टू, फिर एक के डालूंगा, के क्या होगा, कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी। तो इसके जगह पे आ जाएगा इक्वल टू के, आई और वी तो ऐसे का ऐसा। अब यहाँ पे अगर मैं ये के को इस तरफ लेके जाऊं, यहाँ पे के मल्टीप्लाई हो रहा है ना, यहाँ पे जाके क्या हो जाएगा, के डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, इधर देखो ये के को इधर लेके आया तो डिवाइड हुआ, तो डिवाइड होगा तो ऐसे आएगा ना, I upon K equal to V. I upon K को मैं ऐसा लिख सकता हूँ, I into one upon K, वो भी आई अपॉन के ही होता है ना, आई इंटू वन आई हो जाता है। ये वाला जो स्टेप है ना, ये आई अपॉन के ही है, लेकिन उसको लिखने का एक अलग तरीका है। क्यों लिखा है आपको नेक्स्ट स्टेप में समझ में आएगा। और वी इधर अकेला हो गया, ध्यान रख लो, ये के को इधर भेज दिया तो के यहाँ से गया, बन गया I upon K, I upon K को लिख दिया I into one upon K equal to V. ये वन अपॉन के को एक नया नाम दे दिया जिसको बोला गया resistance of the conductor. Ohm's law ने ये डिफाइन किया, तो ओम ने बताया कि वन अपॉन के को आर नाम दे दो, और ये आर क्या है भाई, आर एक नई चीज है, resistance of the conductor. Resistance क्या होता है वो भी आपको पता चलेगा। तो आपको क्या मिला, ये वन अपॉन के के जगह पे आर आ गया, तो I into R equal to V. अगर इसको मैं वी पहले लिखूं तो कैसे लिखूंगा, V equal to I into R मतलब I R ना, तो V equal to I R भी मैं लिख सकता हूं इसको। और अगर मुझे आर के फॉर्म में लिखना है तो आर को इधर ही रखो, आई को नीचे भेजो, तो आ जाएगा R equal to V upon I. ये तीनों एक ही फॉर्म है, तो आप एक याद रख लो ये वाला, इसमें से आपको ये भी मिल जाएगा और ये भी मिल जाएगा, सेम ही है ना वो तो।
तो ये है अपना ओम्स लॉ, याद रखो ये है अपना ओम्स लॉ। ओके, अब हम देखते हैं रेजिस्टेंस होता क्या है। रेजिस्टेंस समझने का ये बेस्ट डायग्राम है, थोड़ा सा ध्यान दो। ये वायर है, ठीक है, ये वायर के अंदर से ये एम्प मतलब ये करंट, ये करंट जाने की कोशिश कर रहा है। वो करंट कैसे जा रहा है? करंट खुद नहीं जा सकता, करंट किसी की हेल्प लेके जाता है। तो जो पोटेंशियल डिफरेंस है वोल्ट, वो उसको धक्का मार रहा है अंदर जाने के लिए। याद है ना, करंट कब आएगा? जब पोटेंशियल डिफरेंस होगा। तो पोटेंशियल डिफरेंस क्या करता है? करंट को धक्का मारता है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक। रेजिस्टेंस क्या करता है? ये रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस इसको खींच रहा है और आगे नहीं बढ़ने दे रहा है। रेजिस्टेंस ये करंट को आगे बढ़ने से रोकता है या फिर उसको स्लो कर देता है। ये है relationship between potential difference, current and resistance. Resistance का लिटरल मीनिंग, इंग्लिश मीनिंग ही वो है, रेजिस्ट करना, रोकना। तो हम लोगों को पता है क्या है relation, V is equal to I R. Okay, और यहां मैं बोल सकता हूं R is equal to V upon I, बोल सकता हूं ना ऐसे, ये आई को इधर भेज दिया तो, तो ये रिलेशनशिप है। और ये तीनों का फिजिकल अगर आप मतलब देखें तो ऐसा है, करंट आगे जा रहा है, क्यों आगे जा रहा है? बिकॉज उसको पोटेंशियल डिफरेंस धक्का मार रहा है। और रेजिस्टेंस क्या करता है? ओम है ना रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस उसको स्लो करता है या उसको रोकने की कोशिश करता है, ठीक है, उसके पाथ में वो ऑब्स्टिकल्स क्रिएट करता है। देखो रस्सी पकड़ के खींच रहा है, तो एक्चुअल करंट में ऐसे तीन बच्चे नहीं है, ये तो एक डायग्राम बता दिया मैंने जिसमें आपको समझ में आएगा, ठीक है। तीनों का मतलब समझ गया, वायर में कैसे होता है, ये वायर देख लो अच्छे से। ओके, चलो देखते हैं आगे। तो मैंने आपको रेजिस्टेंस समझा दिया क्या है। We can obtain the SI unit of resistance from the above formula. मैंने आपको बताया कि यूनिट कैसे निकालेंगे हम लोग, वन वन ले लेंगे। तो अगर मुझे रेजिस्टेंस का निकालना है तो वी जो है पोटेंशियल डिफरेंस वन वोल्ट ले लेंगे, और आई क्या है करंट, करंट क्या ले लेंगे वन एम्पियर। तो हम लोग one volt upon one ampere, one upon one क्या आ जाएगा, वन अपॉन वन आ जाएगा वन, और वोल्ट अपॉन एम्पियर जो आ रहा है उसको एक नया नाम दे दिया ओम। क्यों ओम? बिकॉज ये जो बंदा है जॉर्ज साइमन ओम, इसने बहुत मेहनत करी है ये सब बताने के लिए, इसलिए बोला ठीक है भाई ये वी अपॉन आई करके जो भी आता है रेजिस्टेंस उसके यूनिट को नाम दे देते हैं ओम। अब बताओ वन ओम क्या होता है? वन ओम कब आता है? जब वन एम्पियर का करंट फ्लो होगा, कहां से? एक कंडक्टर में से, जब एक वोल्टेज का पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किया होगा, तो जो रेजिस्टेंस आता है वो वन ओम होगा। ओम का डेफिनेशन इसमें से ही आपको मिल जाएगा। देखो ये फॉर्मूला है रेजिस्टेंस का, इधर वन इधर वन, ये वन क्या है वोल्ट, ये वन एम्पियर और ये आ जाएगा one ohm, one upon one one, ठीक है, और रेजिस्टेंस का unit ohm. If one ampere current flows through a conductor, ये देखो one ampere current flows through a conductor, when one volt potential difference is applied between its ends, when one volt potential difference is applied between its ends, then the resistance of the conductor is one ohm. ये वन एम्पियर है, ये वन वोल्ट का पोटेंशियल डिफरेंस है, तो वन ओम का रेजिस्टेंस आएगा। ये जो लिखा है ना पूरा, ये यही एक्सप्लेन करके लिखा हुआ है।
नेक्स्ट है resistance and resistivity of a conductor. अब ये जो रेजिस्टिविटी है ना, ये रेजिस्टिविटी कहाँ से आती है? ये जो मटेरियल होगा उससे आती है, ठीक है। रेजिस्टिविटी मतलब जो रेजिस्टेंस, उसकी रेजिस्टेंस करने की जो ताकत है वो, वो कहाँ से आती है? जो भी कंडक्टर है, जो भी वायर आपने यूज किया है, उसका क्या मटेरियल है उसके ऊपर डिपेंड करता है कि कितनी रेजिस्टिविटी होगी। एक्सप्लेन करने के लिए फिर से 3.4 फिगर यूज करने बोले। 3.4 हमने बहुत ही डिटेल में सीखा था फ्री इलेक्ट्रॉन्स। जब कंडक्टर ऐसे ही पड़ा होगा तो उसके जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है वो यहाँ वहाँ घूमते रहते हैं बैक बेंचर जैसे। जैसे उस पर आपने पोटेंशियल डिफरेंस लगा दिया, जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है वो लाइन में लोअर पोटेंशियल से हायर पोटेंशियल जाना शुरू कर देते हैं, नेगेटिव से पॉजिटिव, ठीक है, लोअर से हायर। बट जो इसके नॉर्मल इलेक्ट्रॉन्स है ना, ये कंडक्टर में ये जो घूम रहे हैं वो तो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है। कौन से? फ्री। लेकिन जो बाकी के इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो एटम है उसमें बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, एक होना जरूरी नहीं है, ये एक तो फ्री था, बाकी जो उसके न्यूक्लियस से एकदम अटैच होके घूम रहे हैं वो लोग यहाँ पे है और वो लोग इसको रोकते हैं आगे बढ़ने से, क्योंकि यहाँ पे जगह तो कम है, तो ये जगह में उसको रोकते हैं। तो ये जो रोकने वाला पार्ट है ना, इसको बोलते हैं रेजिस्टेंस। तो हर एक मटेरियल में अलग-अलग टाइप के इलेक्ट्रॉन होंगे, उनकी नंबर्स जो होंगे वो अलग होंगे। तो अगर नंबर अलग है तो यहाँ पे जगह भी अलग-अलग होगी, तो मटेरियल पे डिपेंड करेगा कि रेजिस्टेंस कितना होगा। समझ में आया? करंट कहाँ से आता है? करंट आता है ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स है उससे। रेजिस्टेंस कहाँ से आता है? जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं है। फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं? देखो अगर ये न्यूक्लियस है, उसके राउंड राउंड इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं और एक आध इलेक्ट्रॉन यहाँ पे फ्री पड़ा होता है, वो एकदम कम पावर से अटैच्ड होता है सेंटर से, न्यूक्लियस से, ठीक है। तो ये जो फ्री है ना, ये यहाँ पे इस तरफ जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ये जो न्यूक्लियस के आजू बाजू वाले इलेक्ट्रॉन्स है ना, वो यहाँ पे काफी जगह रोक रहे हैं, तो रास्ता इसका छोटा होते जा रहा है। तो इसीलिए वो क्या कर रहे हैं, रेजिस्टेंस कर रहे हैं, इसको जाने नहीं दे रहे हैं। आया समझ में? तो यही यहाँ पे दिया हुआ है, moving electrons strike the atoms and ions which lie along their path. Such collisions cause hindrance to the flow of electrons and oppose the current. This hindrance is called the resistance of the conductor. ठीक है, इसी को बोलते हैं रेजिस्टेंस ऑफ द कंडक्टर। रेजिस्टिविटी क्या है? रेजिस्टिविटी एक कंडक्टर की प्रॉपर्टी है कि वो कंडक्टर में कितना रेजिस्टेंस देने की ताकत है। वो किस पे डिपेंड करती है? वो रेजिस्टिविटी डिपेंड करती है कंडक्टर के लेंथ पे, कंडक्टर के क्रॉस सेक्शन एरिया पे। क्रॉस सेक्शन एरिया मतलब देखो अगर ये वायर है ऐसा, ठीक है, ये वायर को आप इधर से देखोगे तो ऐसा दिखेगा ना, ये आगे सर्कल होगा लेकिन ऐसा दिखेगा। ये जो है इसको बोलते हैं एरिया। ये वाला पार्ट जो हमने शेड किया है ये एरिया है ना, सर्कुलर एरिया दिख रहा है इस केस में। अगर वायर स्क्वायर होता, ठीक है, वायर अगर स्क्वायर होता तो यहाँ पे से अगर आप देखते तो आपको ऐसा स्क्वायर दिखता ना, ये वायर आगे तक जा रहा है, तो ये जो स्क्वायर का एरिया ये हो जाता है area of cross section. Cross section मतलब ये जो होल हो रहा है ना, ये इसको बोलते हैं क्रॉस सेक्शन।
And the material it is made of. तो तीन चीजों पे डिपेंड करता है। पहला है उसके लेंथ पे, दूसरा है उसके एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन पे, और तीसरा है मटेरियल पे। तो जब मैं रेजिस्टिविटी निकालूँगा तो उसमें ये तीनों चीज आनी चाहिए। अगर मैं रेजिस्टिविटी आर निकालूँगा तो उसमें लेंथ भी होना चाहिए, एरिया भी होना चाहिए और मटेरियल के बारे में भी कुछ होना चाहिए जो उसका फॉर्मूला आएगा। तो उसका फॉर्मूला कैसे आता है कि अगर resistance of a conductor is R, then R is directly proportional to the length. ये फाइंड आउट करके आपको दिया हुआ है कि लेंथ को वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ऑल्सो जो एरिया है ना ए, ये ए एम्पियर नहीं है, तो ये जो आर है ना ये किसके ऊपर डिपेंडेंट है, ये लेंथ के ऊपर डिपेंडेंट है। लेंथ किसका, ये वायर जो भी है यहाँ पे उसके, उसके क्रॉस सेक्शन एरिया पे, क्रॉस सेक्शन एरिया मतलब जो उसका गोल एरिया जितना होता है उसके ऊपर डिपेंडेंट है। पर कैसे डिपेंडेंट है, वो लेंथ को डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और जो एरिया है उसको इनवर्सली प्रोपोर्शनल। इनवर्सली याद है ना, वन अपॉन ए होता है, इनडायरेक्ट प्रोपोर्शन आपने किया था। तो अगर ये दोनों को साथ में मिला के लिख, लिख दूँ तो ये आर एक साथ आ जाएगा और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मतलब ऊपर लेंथ, इनवर्सली प्रोपोर्शनल मतलब नीचे एम्पियर। तो मुझे मिल गया R proportional to L upon A. देखो ना ऊपर एल है, यहाँ पे वन अपॉन ए है, दोनों को मल्टीप्लाई कर दो, L into one upon A, L upon A आ जाएगा। अब अगर मुझे साइन हटानी है तो मुझे इक्वल टू के कांस्टेंट डालना पड़ता है, तो मैं यहाँ पे के डाल सकता था, लेकिन ये रेजिस्टेंस की एक स्पेशल प्रॉपर्टी होती है ना वायर की, उसको रेजिस्टिविटी बोलते हैं। तो के के जगह पे हमने उसको नाम दे दिया है रो, इसको रो बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो रो है ये है अपना रेजिस्टिविटी का कांस्टेंट, ये मटेरियल के ऊपर डिपेंड करेगा। लेट्स से अगर ये वायर कॉपर का है तो ये रो कॉपर के लिए एक उसकी वैल्यू होगी कांस्टेंट, वो आपको देंगे, अगर उसके ऊपर प्रॉब्लम पूछा तो देंगे। अगर डायमंड है तो डायमंड के रो की एक अलग वैल्यू होगी। रो क्या है, कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी, ठीक है, and is called the resistivity of the material. जो भी मटेरियल है उसकी रेजिस्टिविटी बताता है, कोई भी एक मटेरियल के लिए वो कांस्टेंट होती है। तो ये एक नया फॉर्मूला आपने सीखा कि R is equal to rho into L upon A. Okay, इसको बहुत लोग पी बोल देते हैं, बोल दो पी, क्या फर्क पड़ता है, याद रहना चाहिए बस। क्या क्या है, आर इज रेजिस्टेंस, ये कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनलिटी या फिर उसको बोलते हैं रेजिस्टिविटी, एल मतलब length of the conductor, A मतलब cross section of the conductor. तो ये एक और फॉर्मूला बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। अब नेक्स्ट जो है वो सबसे इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है, इलेक्ट्रिक सर्किट। ऐसे मत सोचो सर ये तो हमने कभी देखा ही नहीं है। आपके घर में हर एक चीज जो है, आपका मोबाइल ले लो, आपकी लाइट्स ले लो, फैन ले लो, एसी ले लो, कंप्यूटर ले लो, हर एक जगह पर ऐसा सर्किट है। आपको दिख नहीं रहा लेकिन है। अगर आपने कभी कोई बोर्ड खोल के देखा है या फिर मोबाइल का कोई चिप निकाल के देखा है तो उस पर ग्रीन कलर की एक चिप होती है, उसके ऊपर पतले पतले वायर का एक ऐसे डायग्राम होता है, वो सर्किट है, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है? A continuous path of an electric current through conducting wires connected to the two ends of a cell and other resistances. देखो यहाँ पे क्या है, कंटिन्यूअस पाथ। अगर मैं यहाँ से जाऊँ तो कंटिन्यू एक पाथ बन रहा है, मुझे रास्ता छोड़ना पड़ रहा है क्या? नहीं। थ्रू कंडक्टिंग वायर्स, अगर ये वायर्स कंडक्टिंग है तो ही होगा, बीच में प्लास्टिक आ गया तो जो करंट है वो प्लास्टिक के थ्रू तो फ्लो ही नहीं हो सकता, तो कंटिन्यूअस नहीं होगा, ठीक है। कंटिन्यूअस मतलब ये जो कंडक्टर है, ये कंडक्टिंग वायर पूरे पूरे में होना चाहिए। Connected to the two ends of a cell, ये जो है ना ये सेल है, मैंने कल भी यहाँ पे एक बैटरी अटैच करके आपको बताया था ना, देख लो ऐसे, अगर ये बैटरी आपको समझना है तो ये ऐसे इधर, ये इधर प्लस इधर माइनस, बट हर बार आप ऐसा डायग्राम तो नहीं बना सकते सेल का, इसलिए ये सेल को अगर आपको डायग्राम में बताना है तो आप ऐसे बताएँगे, एक ऐसी साइन डालेंगे, एक छोटी डालेंगे, इधर प्लस लिखेंगे, एक माइनस लिखेंगे। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ऐसी सेल या ऐसा बैटरी हुआ, ठीक है। तो ये ऐसा वहाँ पे बना दिया आपको। तो आपने क्या किया, आपने एक कंटिन्यूअस कंडक्टिंग वायर का सर्किट कनेक्ट किया एक सेल से एंड अदर रेजिस्टेंसेस। अब ये रेजिस्टेंस कैसे बताएँगे, रेजिस्टेंस मतलब क्या, रेजिस्टेंस मतलब कोई भी रास्ते पे आपको रोक रहा है, जैसे कि अगर सीधा रास्ता है तो उस पर अगर खड्डे आ गए तो वो रेजिस्टेंस हो गया ना, आपको रोकने, रोकने की कोशिश कर रहा है। तो वैसे ही देखो करंट यहाँ से जा रहा है, अगर मुझे यहाँ पे रेजिस्टेंस बताना है तो रेजिस्टेंस में ऐसे बताऊँगा, खड्डे हैं ये, ठीक है। तो रेजिस्टेंस बताने का डायग्राम में अगर आपको है कभी तो ये वाला सिंबल यूज करते हैं। तो दिख रहा है यहाँ पे कंटिन्यूअस वायर है, यहाँ पे सेल है, यहाँ पे रेजिस्टेंस है, यहाँ पे कुछ दो एरो वाला भी बनाया गया है, वो मैं आपको आगे जाके बताता हूँ। लेकिन अभी समझ लो कि इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है। Continuous path of an electric current through किसमें, conducting wires connected to the two ends of a cell. देखो एक एंड और ये दूसरा end, and other resistances is called an electric circuit. A circuit is depicted by a figure. ये रहा वो figure. The figure shows how components are to be connected in the circuit by using special symbols. देखो बैटरी के लिए सिंबल, रेजिस्टेंस के लिए सिंबल, करंट के लिए देखो एरो दिया हुआ है। For each of the components such a figure is called an electric circuit diagram. Diagram में क्या होता है, ऐसे सिंबल्स दिए होते हैं। तो आपको अभी ये लोग सिखाएँगे सिंबल्स क्या होते हैं। अभी ये मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ से करंट अगर जा रहा है, आपको मेजर करना है कि करंट कितना है, कैसे करेंगे? एक तरीका है कि अगर आपको करंट मेजर करना आता है खुद के बॉडी से, करना मत, हाँ, मजाक कर रहा हूँ, हाथ लगा के देखेंगे अरे कितने जोर का झटका लग रहा है, उससे आप बता देंगे, बट इससे तो पता नहीं चलेगा ना। कार्टून वगैरह में होता है ना कि आँख में आ जाता है करंट का मेजर, लेकिन ऐसा नहीं होता। तो आपको कुछ तो यहाँ पे लगाना पड़ेगा। तो आप क्या लगाते हैं, एक मीटर लगा देते हैं। ये मीटर क्या करता है, ये करंट मेजर करता है। करंट का यूनिट क्या होता है, इलेक्ट्रिक करंट का यूनिट होता है एम्पियर, किया था ना हमने, इसलिए जो मेजर करता है करंट उसको बोलते हैं एम। ये जो एम है ना, एम मीटर, क्योंकि वो एम मेजर करता है, एम्पियर मेजर करता है, इसलिए उसको बोलते हैं एम्प मीटर। और ये जो रेजिस्टेंस है इसके अक्रॉस ऐसे वायर लगाया, आपको मैं बताऊँगा कि ऐसे क्यों लगाया। अभी समझ लो ये क्या लगा है, वोल्ट मीटर। ये क्या मेजर करता है, पोटेंशियल डिफरेंस। पोटेंशियल डिफरेंस का यूनिट क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस का यूनिट होता है वोल्ट, और अगर मुझे वोल्ट मेजर करना है तो मैं क्या करूँगा, वोल्ट मीटर लगा दूँगा, तो मैं पोटेंशियल डिफरेंस मेजर कर सकता हूँ। तो ये क्या करता है, ये जो सर्किट में करंट जा रहा है आई, उसको मेजर करता है। और ये क्या करेगा, ये यहाँ पे जो पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट हो रहा है, देखो बिना पोटेंशियल डिफरेंस के तो करंट हो ही नहीं सकता ना, तो जो पोटेंशियल डिफरेंस आ रहा है उसको मेजर करेगा। तो दो चीजें हमने देख ली, वोल्ट मीटर और वोल्ट मीटर और एमीटर। ये connected in series in parallel, ये अभी छोड़ दो, देखो मत, मैं एकदम मस्त आपको सिखा दूँगा कि ये इन सीरीज इन पैरेलल में आपको कभी डाउट ही नहीं आएगा। Okay, In the circuit in figure 3.5, an ammeter is used to measure current and a voltmeter to measure the potential difference between the two ends of a resistor. As the voltmeter has a very high resistance, only very small current flows through it. ये लाइन मार्क करके रखो, ये लाइन मार्क करके रखो, मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करूँगा कि क्यों ये जरूरी है। क्योंकि देखो, ऐसे इमेजिन करो कि यहाँ से करंट आ रहा है, करंट आएगा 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 आएगा, यहाँ पे आएगा, ये एमीटर के थ्रू जाएगा, तब एमीटर मेजर कर लेगा अरे कितना करंट गया। हो सकता है 3 एम्पियर का करंट गया तो 3 एम्पियर वो मेजर कर लेगा और आपको बता देगा भाई 3 जा रहा है। फिर यहाँ तक 3 गया, इधर 3 ही जाएगा, ठीक है। अब जैसे ही वो यहाँ पे पहुंचेगा तो करंट के पास दो ऑप्शन होंगे, बोलेगा यार मैं ये रास्ते से जाऊँ कि ये रास्ते से जाऊँ, यहाँ पे बहुत खड्डे है, यहाँ पे देखो ये गोल बनाया हुआ है, इसके थ्रू जाना पड़ेगा, तो थोड़ा इधर से जाएगा, थोड़ा इधर से जाएगा, ठीक है। जो इधर से जाएगा यहाँ पे मिलेगा, थोड़ा यहाँ से जाएगा वो यहाँ पे, दोनों जन वापस यहीं पे मिलेंगे, वापस मिल के इधर पहुँच जाएँगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे ऐसे इमेजिन करो, यहाँ से पानी का फ्लो हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है, यहाँ पे आया पानी, यहाँ पे आया, हमको पता चलेगा कितना पानी यहाँ से जा रहा है बिकॉज ये मेजर कर लेगा। जैसे ही यहाँ पहुँचा, थोड़ा पानी यहाँ पे जाएगा, थोड़ा पानी यहाँ पे जाएगा, ये यहाँ से रेजिस्टेंस के थ्रू जाएगा, ये वोल्ट मीटर के थ्रू जाएगा, फिर वापस आगे जाके वो लोग मिल जाएँगे, वापस यहाँ पे आएगा, इधर आ जाएगा, ठीक है। अब ये वोल्ट मीटर जो है ना, इसका रेजिस्टेंस इतना हाई होता है, ऐसे इमेजिन कर लो कि पानी यहाँ पे पहुँचा, ये वाला जो पार्ट है ना वो इतना स्टीप स्लोप है। आप देखो, आपको अगर ये रास्ते पे ऐसा लग रहा है खड्डे हैं, पर ये खड्डे भी हैं और इस पे बहुत बड़ा स्लोप है वोल्ट मीटर का, जो चढ़ने में बहुत तकलीफ होगी। तो जो करंट है ना, वो करंट यहाँ पे बहुत ज़्यादा नहीं जाएगा। तो लेट्स से 3 एम्पियर है ना टोटल करंट यहाँ पे, यहाँ से मैंने बोला ना 3 एम्पियर का करंट निकला, हमको इसने बताया ना कि 3 एम्पियर है, तो 3 एम्पियर में से थोड़ा सा करंट यहाँ पे जाएगा, लेट्स से 0.001, जो बाकी बचा ना करंट वो सब यहीं से जा रहा है, ठीक है। तो यही बोल रहा है वो, as a voltmeter has very high resistance, only very small current flows through it. इसके थ्रू करंट बहुत कम जाता है, जाएगा डेफिनेटली जाएगा, क्योंकि रास्ता मिल रहा है तो रास्ता मिल रहा है तो वो जाएगा ही, लेकिन बहुत कम जाएगा। बहुत कम क्यों जाएगा? बिकॉज उसका रेजिस्टेंस बहुत हाई है, वो रोकता है करंट को, करंट को बोलता है भाई तू मेरे थ्रू मत जा, ठीक है।
Observe, point out the mistakes in the figure above. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसको देखकर आपको समझ में आएगा कि सर्किट क्या होता है। सर्किट क्या होता है, देखो यहाँ पे कंटिन्यूअस पाथ, कंटिन्यूअस है, देखो एक क्लोज्ड लूप बन रहा है। ऐसे मत सोचो अरे यहाँ पे तो गैप है, ये गैप नहीं है, ये बैटरी बताने का एक तरीका है। तो कंटिन्यूअस पाथ होगा तो ही सर्किट चलेगा। तो यहाँ पे इन्होंने तीन चार एग्जाम्पल दिए हैं और बोला है point out the mistakes in the figure above. अब देखो यहाँ पे ड्यूरासेल लगा दिया, सेल लगा दिया, सेल का एक वायर इधर कनेक्ट किया, एक वायर इधर कनेक्ट किया और ये यहाँ पे बल्ब लगा दिया। अज्यूम कर लो ये चाबी जो है, की जो है मेटल की है, मेटल की है तो कंडक्टिंग होगी, तो ये बल्ब ग्लो हो रहा है, लेकिन ये बल्ब तो ग्लो नहीं होना चाहिए। उसने बोला मिस्टेक निकालो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखो वायर टूटा हुआ है, बिकॉज ये वायर टूटा हुआ है ये बल्ब कभी ग्लो करेगा ही नहीं। अगर ये वायर यहाँ पे ज्वाइन होता तो ये बल्ब ग्लो करता, सर्किट कंटिन्यूस हो जाता ना। देखो यहाँ से जाता कंटिन्यूस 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 कंटिन्यूस, यहाँ से कंटिन्यूस, इधर तो कंटिन्यूस है नहीं, यहाँ से करंट बाहर चला जाएगा, इसलिए यहाँ पे बल्ब चालू नहीं हो सकता। यहाँ देख लो इधर कंटिन्यूस कंटिन्यूस, फिर यहाँ पे देखो कंटिन्यूस कंटिन्यूस, लेकिन यहाँ पे आके सेल को टच नहीं कर रहा। अगर सेल को टच नहीं कर रहा तो बैटरी चालू होने का कोई चांस नहीं है। अगर आपको ये ट्राई करके देखना है ना तो छोटे एलईडी के बल्ब्स आते हैं ऐसे, उसमें दो वायर होते हैं और ऐसे एलईडी का बल्ब होता है, ठीक है। वो दो वायर आप नॉर्मल पेंसिल सेल को कनेक्ट करके देखेंगे तो आपको समझ जाएगा। जब कनेक्ट करेंगे तो चालू होगा, थोड़ा सा भी कनेक्शन नहीं होगा तो वो बंद हो जाता है। तो यहाँ पे भी ये गलत है क्योंकि ये बल्ब चालू हो ही नहीं सकता। ये वाला एग्जाम्पल देख लो, यहाँ पे कंटिन्यूस सर्किट है, देखो यहाँ से बल्ब, फिर बल्ब के थ्रू ये इधर टच है, मतलब भाई ये तो करेक्ट है, लेकिन इसमें बल्ब तो ग्लो नहीं कर रहा। जिसमें ग्लो, ग्लो करना चाहिए उधर ग्लो किया नहीं, तो ये रॉन्ग है क्योंकि ये ग्लो करना चाहिए। चौथे में दिया है पीस ऑफ रबर, यहाँ पे रबर अटैच कर दिया। मैंने आपको बताया कि रबर, प्लास्टिक ये सारे कंडक्टर नहीं होते, करंट उनके थ्रू जा ही नहीं सकता। तो जब यहाँ से वो आएगा, करंट यहाँ पे आके रुक जाएगा, बोलेगा यार ये रास्ते पे तो मुझे नहीं आता कैसे गाड़ी चलाने का, वो रुक जाएगा। ऐसे समझो एक बड़ा खड्डा है या यहाँ पे पहाड़ है, ये दो पहाड़ के बीच में करंट को आता ही नहीं कैसे जाने का, क्योंकि रबर है। यहाँ पे वायर होता तो उसके थ्रू जा सकता, लेकिन वायर नहीं है, तो यहाँ पे आके वो रुक जाएगा और ये कंटिन्यूस सर्किट होगा ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे देखो ब्रेक आ गया ये वाला, तो ये बल्ब भी ग्लो नहीं होगा क्योंकि सर्किट कंप्लीट नहीं है। अगर ये मेटल का एक ऐसा वायर होता तो, तो, तो ये करंट इसके थ्रू चला जाता और सर्किट कंप्लीट हो जाता और ये बल्ब ग्लो करता। लेकिन जब रबर दिया हुआ है मतलब ये सर्किट कंप्लीट नहीं है और ये बल्ब ग्लो नहीं होगा, ठीक है। सेकेंड क्वेश्चन दिया है, why are the bulbs in figures B, C and D below, यहाँ पे देखो B C D not lighting up. देखो यहाँ पे तीनों जगह बल्ब लाइट नहीं हो रहा, ग्लो नहीं कर रहा, ए और बी में ग्लो कर रहा है। अब देख लो यहाँ पे ए में आपको दिख रहा है कि यहाँ पे सर्किट कंटिन्यूअस देखो कंप्लीट है, मतलब चालू होना चाहिए बल्ब चालू है। बी में देख लो यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट है, यहाँ पे भी कंप्लीट है, लेकिन यहाँ और यहाँ के बीच में देखो गैप आ गया, कंटिन्यूअस नहीं है। इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होना चाहिए, कंटिन्यूअस पाथ होना चाहिए। अगर कंटिन्यूअस पाथ नहीं है सेल से बल्ब तक, ये देखो ये पूरा कंटिन्यूअस है ना, तो होगा, लेकिन यहाँ पे ये बीच में टूट रहा है, तो यहाँ पे ये टूट रहा है इसीलिए ये नहीं हो रहा, बल्ब ग्लो नहीं हो रहा। इधर देखो यहाँ पे, इधर तो ज्वाइन किया हुआ है लेकिन यहाँ पे टूटा हुआ दिख रहा है, बहुत ही गंदा प्रिंट है ये, लेकिन टेक्स्ट बुक में ऐसा ही दिया हुआ है। तो यहाँ पे देखो वायर खुला है इसलिए बल्ब नहीं जल रहा। इधर क्या किया, इधर इन्होंने एकदम प्रॉपर कंटिन्यूअस बना दिया, लेकिन दोनों वायर के एंड एक ही जगह कनेक्टेड है, ऐसा नहीं हो सकता। दोनों एंड को इधर को भी कनेक्ट होना चाहिए, इधर को भी कनेक्ट होना चाहिए, तो ही जब ऐसा कंटिन्यूअस पाथ बने ना, देखो ये ऐसा, यहाँ पे ये वाला देख लो, कंटिन्यूअस यहाँ से गया, यहाँ से गया, ऐसे कंटिन्यूअस बन रहा है, कहीं पे टूट नहीं रहा, तो ही ये सेल के थ्रू भी जाना चाहिए, तो ही ये बल्ब ग्लो होगा, क्योंकि सेल के अंदर से ये एनर्जी ले रहा है ना, बल्ब के पास खुद के पास तो कोई एनर्जी नहीं है, ये सेल उसको दे रहा है। तो जब ये इधर आएगा तो ये कैसे होगा, इधर से इधर जाएगा, इधर तो गया ही नहीं, सेल के अंदर गया ही नहीं, तो ये बल्ब ग्लो नहीं होगा। तो अगर ये ब्लू वाला वायर यहाँ नहीं और यहाँ अटैच होता तो ये ग्लो हो जाता। अभी ये देख लो, ये जानबूझकर एक के ऊपर एक वायर दिया हुआ है, लेकिन ये वायर प्लास्टिक का होता है, जो ऊपर अंदर कॉपर होता है, ऊपर इंसुलेशन होता है प्लास्टिक का या रबर का, तो ये एक दूसरे पे टच होगा तो कोई फर्क नहीं पड़ता। आप देख लो यहाँ से यहाँ जा रहा है रेड कलर का वायर, देखो इधर जा रहा है बल्ब, फिर बल्ब से बाहर निकल के ब्लू वायर ऐसे जा रहा है और कनेक्ट हो रहा है सेल को, कंटिन्यूअस फ्लो है। वो एट बना रहा है, टेन बना रहा है, उससे हमको फर्क नहीं पड़ता। देखो हॉरिजॉन्टल एट बन रहा है, लेकिन कंटिन्यूअस फ्लो जा रहा है, कंटिन्यूअस फ्लो जाएगा तो बल्ब ग्लो होगा। इसलिए बी सी डी में गलत क्या है, यहाँ पे टूटा हुआ है, यहाँ पे टूटा हुआ है, और यहाँ पे दोनों एंड एक ही जगह को अटैच्ड है, इसलिए वो नहीं ग्लो हो रहा। ओके, आप रिमोट देख लो ना, आपका जो टीवी का रिमोट होता है उसमें आप ऐसे पेंसिल सेल डालते हो, अगर आप पेंसिल सेल को नीचे वाले को टच नहीं करोगे यहाँ पे तो रिमोट चलता है क्या? नहीं चलता। ऊपर भी टच करना चाहिए, नीचे भी टच करना चाहिए, तो ही वो रिमोट चलता है। कितनी बार रिमोट पुराना हो जाता है तो यहाँ का जो स्प्रिंग होता है वो टूट जाता है या ढीला हो जाता है, तो ये नीचे का सेल उसको टच नहीं करता, तो रिमोट काम नहीं करता है ना। कभी कभी होता है ऐसा, ठीक है। दोनों जगह ऊपर और नीचे दोनों जगह टच करना चाहिए। अब आपका टीवी का रिमोट या किसी चीज़ का रिमोट निकाल के देखिए जिसमें सेल है, वो सेल आप देखोगे तो ऊपर और नीचे दोनों जगह टच होगा। जैसे यहाँ पे देखो ऊपर नीचे दोनों जगह टच होता तो बल्ब चालू हो जाता, यहाँ पे नहीं हो रहा। डन, नेक्स्ट करते हैं। तो यहाँ पे ये वाले पेज पे symbols for components of an electric circuit and their uses. जो एक्चुअल इलेक्ट्रिक सर्किट होता है ना उसमें तो बैटरी, सेल, ऐसे कीज, वायर सब होता है, लेकिन जब आप डायग्राम बनाएँगे तो असली का ऐसे फिगर बनाने जाएँगे ऐसे वाला, फिर कलर करेंगे तो बहुत टाइम निकल जाएगा, तो ऐसा बनाना बहुत डिफिकल्ट है। इसके लिए ये लोग ने एक स्टैंडर्ड बना दिया कि अगर आपको सेल बताना है, सेल मतलब ये एक सेल है, सेल बताना है तो आप क्या करेंगे, ये एक ऐसी लाइन डालेंगे, एक बड़ा लाइन, एक छोटा लाइन और एक ऐसा। इसका मतलब क्या है, ये सेल है।
सेल पे प्लस माइनस दो होता है, इस पे भी देखो प्लस माइनस दो। दो तीन सेल एक साथ लगा दिए, देखो दो तीन सेल एक साथ लगा दिए तो उसको बोलते हैं बैटरी। बैटरी और सेल सेम नहीं होता। सेल मतलब एक सिंगल सेल, बैटरी मतलब आप मोबाइल की बैटरी बोलते हो ना, बैटरी के अंदर सेल्स कनेक्टेड होते हैं बहुत सारे एक साथ, इसलिए उसको बैटरी बोलते हैं। तो जो बैटरी है वो क्या है, दो तीन सेल ऐसे हैं। तो जब ऐसा एक सेल है तो दो तीन सेल कैसे बताएंगे, एक दो तीन ऐसे दिख रहा है, तीन बड़ी बड़ी लाइन और तीन छोटी छोटी लाइन, पर एक के बाद एक, पहले बड़ी छोटी बड़ी छोटी बड़ी छोटी, दिख रहा है। ये एक सेल हो गया, फिर ये दूसरा सेल हो गया, ये तीसरा सेल हो गया, दिख रहा है। ये एक सेल है तो देखो यहाँ पे एक सेल इधर से इधर तक ये वाला पार्ट, फिर दूसरा सेल ये वाला पार्ट, फिर तीसरा सेल ये वाला पार्ट, और तीनों को मिला के एक प्लस माइनस ही होता है, अलग अलग प्लस माइनस प्लस माइनस नहीं होता, होता है लेकिन जब ज्वाइन कर लोगे तो तीनों का मिला के इधर एक प्लस इधर एक माइनस। ओके, ओपन टैप की, टैप की का मतलब क्या है, ये सर्किट वगैरह जो है उसमें करंट लगने का चांस होता है, और सर्किट क्या करता है, सेल यूज करता है। तो ये टैप की क्या है, अभी आप आपके रिमोट कंट्रोल की जो आ, कोई गाड़ी है या कोई डॉल है या कोई कुछ भी आपके पास रेडियो वगैरह है, तो उसमें बटन होता है ना ऑन ऑफ का, वो ऑन ऑफ बटन से होता क्या है, वो let's say radio है तो रेडियो में let's say ये रेडियो है, ठीक है, इसमें स्पीकर बज रहा है, इसमें ऑन ऑफ का बटन होता है। आप इमेजिन करो कि मैंने बाहर से वो बटन दिया हुआ, तो वायर ऐसे कनेक्टेड है, ठीक है, यहाँ पे बैटरी लगी हुई है और यहाँ पे मैंने ऑन ऑफ का बटन दबा दिया। अगर मैं ऑन करता हूँ तो ये सर्किट कंप्लीट हो जाता है, अगर मैं ऑफ करता हूँ तो ये सर्किट इनकम्प्लीट होता है और रेडियो बंद हो जाता है। तो ऑफ करना मतलब क्या कि रेडियो अगर ऐसा है तो यहाँ से वायर जा रहा है, यहाँ से वायर जा रहा है, यहाँ पे बैटरी है, ठीक है, इधर एक गोल ऐसे बना दिया, ठीक है, ये वाला। अभी इसके अंदर मैं क्या किया, की मतलब एक ऐसी मेटल की की है जो मैंने अंदर डाली तो ये सर्किट कंप्लीट हो जाएगा, मेटल का होगा तो दोनों ज्वाइन हो जाएंगे ना, तो कंप्लीट हो जाएगा और ये रेडियो बजने लगेगा। अगर मुझे ऑफ करना है तो वो की अंदर से मैं निकाल दूंगा तो वो दोनों के बीच में गैप आ जाएगा और सर्किट इनकम्प्लीट होगा तो रेडियो बंद हो जाएगा। तो की का मतलब क्या है, स्विच है, ऑन ऑफ का स्विच, ठीक है। जब वो खुला होता है तो बीच में गैप होता है, जब वो बंद होता है तो ये दोनों ज्वाइन हो गए। ऐसे सोचो यहाँ पे ये दोनों ज्वाइन हो गए हैं ऐसे, तो ये बंद होता है तो हम लोग ऐसे इंडिकेट करते हैं, खुला होता है तो यहाँ पे डॉट नहीं है, देखो बंद है तो डॉट है। कनेक्टिंग वायर्स, असली वायर ऐसा दिखता है, हम तो स्केल से एक लाइन बना देते हैं, ठीक है। क्रॉसिंग वायर्स, एक के ऊपर एक जब वायर जाता है, आप आपके घर में कोई भी वायरिंग देखेंगे तो आपको दिखेगा कैसे भी जाता है, लेकिन जब आप फिगर बनाएंगे और एक के ऊपर एक वायर बताएंगे तो देखो ऐसे मत बताना, एक वायर ऐसे एक वायर ऐसे, समझ नहीं आएगा। इसलिए क्या करने का, एक वायर ऐसे बताने का, दूसरे वायर को ऐसे बताने का, इससे पता चलता है कि ये दोनों एक दूसरे के ऊपर से जा रहे हैं, एक दूसरे को ज्वाइन नहीं है, ठीक है। जरूरी है क्या यही वाला वायर ऐसे बताओ, नहीं, आप ऊपर वाला सीधा बनाओ, नीचे वाला ऐसे बनाओ।
समझ जाता है कि इसका मतलब ये दोनों एक दूसरे को टच कर रहे हैं तो भी ये एक दूसरे पे कंडक्टिंग नहीं है, वहां पे प्लास्टिक है, टच नहीं कर रहे हैं एक दूसरे को, करंट एक दूसरे के थ्रू वहां पे जा नहीं रहा, ठीक है। लाइट बल्ब बंद होगा तो ऐसे दिखता है, चालू होगा तो ऐसे दिखता है, लेकिन आपका ड्राइंग तो मेरे जैसा ही अच्छा नहीं होगा शायद, तो आपको ऐसे बनाना पड़ेगा। अच्छा ड्राइंग है तो भी ये मत बनाना। बल्ब ऐसा बनाया मतलब बंद है, और ये वाला देखो ऊपर ऐसे ऐसे सन के जैसे आप रेज बनाते हो ड्राइंग में, वैसे इसका मतलब चालू है। नेक्स्ट है रेजिस्टेंस। आपके लेवल पे शायद आपके स्कूल के लैब में रेजिस्टेंस देखने नहीं मिले, देखने मिला तो बहुत अच्छा है। रेजिस्टेंस ऐसा दिखता है। ये जो इस पे कलर कोड है ना, देखो ब्लैक ग्रीन, ये ऐसे ही टाइम पास उसका फेवरेट कलर है इसलिए नहीं लगा, ये कलर से उसका वैल्यू पता चलता है। अगर आपने Science लिया और इलेवेंथ स्टैंडर्ड में गए तो आपको ऐसे रेजिस्टर्स दिए जाएंगे और ये कलर देख के आप उसका वैल्यू निकाल सकते हैं। लेकिन फिगर बनाओगे तो ये ऐसा डायग्राम बनाने में तो बहुत टाइम जाएगा, इसलिए रेजिस्टेंस कैसे बनाएंगे, खड्डे वाला रास्ता। तो यहाँ से अगर करंट आ रहा है उसको खड्डा दे दिया ऐसे ऐसे, तो करंट को धक्का लगेगा ना, करंट इजीली नहीं जा पाएगा, इसलिए रेजिस्टेंस ऐसे बताते हैं। वेरिएबल रेजिस्टेंस अगेन आपके लेवल पे शायद यूज ना हो, स्कूल में दिया तो बहुत अच्छा है। एक ऐसा टूल होता है जिसमें ऊपर ऐसे ये जो दिख रहा है ये आप ड्रैग कर सकते हैं, ठीक है। ये ड्रैग करके आप इधर लेके आओ या इधर लेके जाओ, जितना ज़्यादा ये यहाँ से दूर होगा उतना ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा। तो वेरिएबल क्यों? क्योंकि आप चेंज कर सकते हैं, इसमें आप चेंज नहीं कर सकते। ये जो कलर कोड का वैल्यू दिया है उसके हिसाब से फिक्स्ड वैल्यू होता है, चेंज नहीं कर सकते, अलग अलग वैल्यू का अलग अलग रजिस्टर आएगा। लेकिन इसमें आप ऐसा एक आपको टूल दिया जाएगा, ऐसा एक डिवाइस दिया जाएगा जिसमें ये ड्रैग कर सकते हैं। जितना ये नज़दीक होगा उतना रेजिस्टेंस कम होगा। इसको और खींचो, ये वाला पार्ट है ना, इस पर ड्रैग होता है, स्लाइड होता है, इसके ऊपर स्लाइड करके इस तरफ लेके जाओगे तो रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा। तो अगर इसको और इसको डिस्टिंग्विश करना है डायग्राम में तो कैसे करोगे? दोनों रेजिस्टेंस है तो दोनों में ऐसा ऐसा तो बनाया ही है, लेकिन यहाँ पे फिक्स है, ये वाले जगह पे चेंज नहीं हो रहा, यहाँ पे फिक्स नहीं है, यहाँ पे क्या है, वेरिएबल। तो वेरिएबल बताने के लिए एक खाली एरो डाल दिया। इसका मतलब क्या है कि ये रेजिस्टेंस फिक्स नहीं है वैल्यू में, इसकी वैल्यू आप आपके हिसाब से चेंज कर सकते हैं। आपके हिसाब से मतलब सर्किट में आपको जितनी जरूरत होगी। एम मीटर क्या करता है? मैंने बताया एम्पियर मेजर करता है, एम्पियर मतलब करंट। और वोल्ट मीटर क्या करता है? वोल्टेज, पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करता है, ठीक है। तो इसलिए जब ऐसा मीटर आपने देखा होगा, अगर आपके घर पे इलेक्ट्रिक पंप या मोटर है या कहीं फार्म पे गए हो आप, बड़ा कोई डिवाइस इंडस्ट्री में गए हो, तो वहां पे ऐसा देखा है आपने, ऐसे एक नीडल होता है उसमें और ऐसे पॉइंट करता है, क्लॉक जैसा दिखता है लेकिन क्लॉक नहीं है, ठीक है। तो एम मीटर का सिंबल क्या लेगा? ए, तो इसलिए ए लिख दिया और गोल बना दिया, क्योंकि जनरली इसका सिंबल भी ऐसा एक गोल मीटर ही होता है, ठीक है। तो दोनों तरफ प्लस माइनस लिख दिया। और पोटेंशियल डिफरेंस कैसे किया? पोटेंशियल डिफरेंस क्या मेजर करता है? वोल्टेज we, तो उसका सिंबल दे दिया वी। तो एम मीटर लगाना है तो ऐसे गोल बना के ए लिखने का, वोल्ट मीटर बनाना है तो गोल बना के वी लिखने का, ठीक है। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, अभी नहीं तो आगे भी काम आने ही वाला है, डरने का नहीं। ऐसा बनाना डिफिकल्ट है, ऐसा आप इजीली बना सकते हो, कोई भी बना सकता है, मैं बना सकता हूं तो आप भी बना सकते हो। ये वाला डायग्राम में बनाना मुश्किल होगा, लेकिन ये बनाना बहुत ईजी है। एक लाइन डाला, एक लाइन डाला, दोनों के बीच में ऐसा ऐसा उबड़ खाबड़ लिखा आर।
ये वाला भी बहुत ईजी ऐसे ऐसे बनाया और एक एरो बना दिया। तो ये ये बनाने के लिए यूज होता है, ये समझने के लिए कि ऐसा अगर आपको ऐड करना है तो ऐसा बताना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। अब यहाँ पे नीचे ट्राई दिस दिया हुआ है, एक ऐसे सर्किट बना के दिया। देखो यहाँ पे बैटरी लगाया हुआ है, देखो दिख रहा है बैटरी, एक सेल, दूसरा सेल, यहाँ पे की है, की एक ऐसे एक मेटल का पिन होगा, ये पिन अंदर डाल देंगे तो ज्वाइन हो जाएगा वायर और सर्किट कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सेल लगाया, यहाँ पे की है, की मतलब स्विच है, ठीक है, ऑन ऑफ का स्विच। यहाँ पे एम मीटर लगाया, ए एम मीटर, ताकि आप मेजर कर सके कि ये सेल में से कितना करंट जा रहा है। और ए और बी के बीच में एक छोटा सा गैप दिया है और आपको बोल रहे हैं ये गैप में पहले स्विच ऑफ रखना, गैप में आप एक काम करो, वायर लगा दो पहले कॉपर का, कॉपर से दोनों को ज्वाइन कर दो, कॉपर एक मेटल है, कंडक्टिंग है। फिर यहाँ पे स्विच ऑन करो और एम मीटर में क्या रीडिंग आता है वो यहाँ पे लिख दो, लेट्स से आता है टू एम्पियर, ठीक है। फिर आप ये कॉपर का वायर यहाँ से निकाल दो और उसकी जगह पे एल्यूमिनियम का वायर लगाओ, एल्यूमिनियम भी एक मेटल है, कंडक्टिंग है। फिर स्विच ऑन कर दो, तो स्विच ऑन करोगे करंट फ्लो होगा, यहाँ पे एम मीटर में रीडिंग आएगी। कॉपर के टाइम पे टू एम्पियर आई थी, लेट्स से इसमें आई आपको वन पॉइंट नाइन एम्पियर। ऐसे कर करके आप ग्लास रॉड लगाओ, रबर लगाओ, आपको अलग अलग वैल्यूज आती जाएगी। रबर में तो आपको पता है वैल्यू जीरो होगी क्योंकि सर्किट कंप्लीट नहीं होगा। आपको क्या करना है, compare the values of current in different cases. Current देख के आपको पता चलेगा कि सबसे ज्यादा करंट वैसे ही मेटल में से जाएगा जो बहुत ज्यादा कंडक्टिंग हो, जो करंट को पसंद हो। देखो करंट को अगर वो पसंद है तो उसके थ्रू इजीली चला जाएगा, अगर करंट को पसंद नहीं है तो यहाँ पे आएगा और बोलेगा यार कहाँ आ गया मैं, ठीक है। ग्लास आएगा तो बोलेगा कहाँ आ गया मैं, मुझे नहीं जाना ग्लास के थ्रू, लग गया तो मेरे पैर में, जाएगा ही नहीं। रबर आ गया तो बोलेगा रबर तो फ्लेक्सिबल है, गिर गया तो मैं। कॉपर होगा तो एकदम धड़ाक से आगे चला जाएगा। यहाँ पे एल्यूमिनियम का ब्रिज बनाया तो एल्यूमिनियम के थ्रू भी हो जाएगा, लेकिन कॉपर जैसे फास्ट नहीं जाएगा। तो आपको यहाँ पे ना एम मीटर में उसके हिसाब से करंट मिलेगा, जितना फास्ट जाएगा, जितना ज्यादा जाएगा उतना पता चलेगा। तो कॉपर में सबसे ज्यादा जाएगा हमेशा, ये कॉपर बहुत ज्यादा कंडक्टिंग होता है। फिर एल्यूमिनियम, ग्लास के थ्रू बहुत कम चांस है, रबर के थ्रू जाएगा ही नहीं, ठीक है। तो ये एक्टिविटी थी यहाँ पे, आया समझ में? तो आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। आज मैंने आपको बताया कि रेजिस्टेंस एंड ओम्स लॉ क्या होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूला। रेजिस्टेंस क्या होता है मैंने आपको ये डायग्राम देख के बताया था कि कैसे आपको पता करना है। पोटेंशियल डिफरेंस करंट को धक्का मारता है और इसलिए करंट आगे जाता है, लेकिन जो रेजिस्टेंस है वो करंट को रोकता है। देखो रस्सी बांध के रोक रहा है। ये क्या है, ये वाला एक पाइप या वायर समझ लो, ठीक है। तो ये आपने देख लिया। फिर आपने ओम क्या होता है वो देख लिया। जॉर्ज साइमन ओम के नाम पे रेजिस्टेंस का यूनिट बनाया गया है, उसको बोलते हैं वन ओम, ओ एच एम है उसका स्पेलिंग। और ये सिंबल है ना, ऐसे बनाना है, एग्जैक्टली ऐसा बनाने मत जाओ, ऐसा लिख दोगे तो टीचर को समझ जाएगा कि आप ओम बोल रहे हो, ठीक है। ये ओम ऐसा वाला मत बता देना। रेजिस्टेंस एंड रेजिस्टिविटी मैंने आपको एक्सप्लेन किया, उसका फॉर्मूला कैसे आया, R equal to rho L upon A, L मतलब लेंथ, ए मतलब क्रॉस सेक्शन का एरिया। ये जो रो है या रेजिस्टिविटी है वो क्या होता है, वो हर मटेरियल के लिए कांस्टेंट होता है। यहाँ पे देखो कुछ वैल्यूज दिए, कॉपर के लिए देखो 1.7 point seven into ten raise to minus eight ohm metre, ten raise to minus eight मतलब ये बहुत छोटा नंबर आने वाला है। डायमंड का देख लो, डायमंड का 1.62 point six two into ten raise to thirteen, ten raise to thirteen मतलब इसमें तेरह जीरो आने वाले हैं आगे, मतलब ये बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस देगा, इसके थ्रू करंट जाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन हो जाएगा, ठीक है। तो ये रेजिस्टिविटी दी हुई है आपको, आपको याद नहीं करनी, आपको देंगे वो लोग अगर क्वेश्चन पूछा उसमें। फिर मैंने आपको इलेक्ट्रिक सर्किट एक्सप्लेन किया, इसमें सिर्फ एक चीज रह गई है कि ये ऐसे लाइन में कनेक्ट किया और वोल्टमीटर कनेक्ट करने के लिए एक अलग से वायर क्यों लगाया। ये जब मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर कराऊंगा तब एकदम अच्छे से समझाऊंगा, बहुत ही ईजी है, टेंशन मत लो। अभी यूज नहीं हो रहा था इसलिए मैंने आपको नहीं बताया। ये मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। ये सर्किट्स में हमने मिस्टेक्स देखी क्या है, फिर हमने अलग-अलग सिंबल्स देखे कंपोनेंट्स के, अगर आपको इलेक्ट्रिक सर्किट बनाने बोला तो। और ये हमने एक्टिविटी देखी कि इसके अलोंग हम लोग कॉपर का ब्रिज बनाएंगे, कॉपर का वायर लगा के, एल्यूमिनियम का बनाएंगे, तो करंट को क्या रास्ता मिलता है, लेकिन करंट को रास्ते के ऊपर डिपेंड करता है कि कितना करंट जाएगा। कॉपर के थ्रू एकदम मस्त रास्ता बनता है तो फटाफट जाएगा, एल्यूमिनियम के थ्रू थोड़ा कम, रबर के थ्रू तो ऐसा रास्ता बनेगा कि वो करंट जा ही नहीं पाएगा, क्योंकि रबर तो कंडक्टर ही नहीं है। इसके बाद हम लोग आगे करेंगे कंडक्टर्स एंड इंसुलेटर्स, ये मैंने गुड रोड्स बैड रोड्स करके लिखा हुआ है, फिर उसके एक्सपेरिमेंट्स करेंगे और बाकी का चैप्टर करेंगे। तो आज हमने इसमें तीन पेजेस कर लिए, पेज 34, पेज 35 और पेज 36। तो आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें, लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी Current Electricity अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो thank you, नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो? इतनी डिटेल में मैथ्स और Science कोई भी आपको नहीं बताने वाला, फटाफट से उड़ा देंगे सब कुछ और आपको बोलेंगे खुद से कर लो। मैं यहाँ पे हर एक क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, टेक्स्ट बुक में हर एक लाइन आपको एक्सप्लेन करूंगा कि क्या वो बोल रहे हैं, ठीक है, ताकि आपको समझ में आ जाए। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट्स में पूछ सकते हो, लेक्चर अच्छा लगा तो कमेंट्स में बता सकते हो, मुझे पढ़कर बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग लेक्चर अप्रिशिएट करते हो और मुझे मोटिवेशन आता है और ज़्यादा वीडियोस बनाने के लिए। Thank you so much for watching this video.